लंबे समय से इंतजार कर रहे बड़ी संख्या में भकत आज मंदिर पहुंचे और भगवान गणेश जी के दर्शन किये मंदिर में प्रवेश के लिए वैक्सीन लगे होने का सर्टिफिकेट लाना या मोबायल में वैक्सीन लगे होने का मैसेज दिखाना आवश्यक किया गया है यह दिखाने के बाद ही मंदिर परिसन में भकतों को प्रवेश दिया जा रहा है अन्य भक्तों को इन दर्शन आर्थियों के निकलने के बाद ही प्रतिमा के दर्शित के लिए जाने दिया जा रहा है मंदिर के बुजारी श्री अशोग भट्टे ने बताया कि आज भी बड़ी संख्या में भक्तों ने दर्शन किये और जो लोग वैक्सीन लगाने का साक्ष लेकर नहीं आये थे उन्हें प्रवेश नहीं दिया गया श्री भट्टे ने कहा कि कल रहिवार को पून कोरोना करफी होने के कारण मंदिर बंद रहेगा लेकिन बुद्वार को बड़ी संख्या में भक्तों के मंदिर पहुशने की संभावना है जिसके चलते वरतमान विवस्ता के तहट बड़ी संख्या में भक्तों को बाहर रोकने में परिशानी आएगी उन्होंने कहा कि बहतर हो कि बुधवार को मंदिर को बंध ही रखा जाए अब क्या करेंगे दूसरे हन्मान जी के मंदिर में दीवया चलाना है यहां से प्रणाम कि आगे जाएंगे लिए अप लोग क्या जान करें देख रहे हैं लगबग कितने लोग अभी तक आये हैं जिन्होंने वेक्सिन सर्टिफिकेट दिखाया कितने लोग आ गये हैं अभी तक वेक्सिन सर्टिफिकेट के साथ आये हैं अभी हमान लोग यह पाच्छे से लोग और कितने लोग वापस गए उसमें कुछी लोग है बापे, इसके पास नहीं है, रच्सिंसाइटिब करते हैं इसके पास है नहीं है